Hello friends, first of all, welcome to Knowledge Gainer channel. यह है Microsoft Word for Beginners Video Series का 5th lecture है. इस lecture में हम जो Microsoft Word का design tape है, उसको detail में with example explore करेंगे. इस से पहले के जो 4 lectures है, उसमें हमने Excel के basic elements, Excel की home tape, फिर insert tape, यह सब को हमने detail में explore किया. तो इनके link है हुई इस video के description box में दिये हुए हैं. तो अगर आपको यह वीडियो का कोई भी topic explore करना है, तो आप वहाँ पर जा के देख सकते हैं. इसके अलावा इस video series के जो भी आगे आने वाले 5 lectures है, उनके link में इस video के description box में दे दूँगा. तो आप उन पे click करके आगे वाले videos भी देख सकेंगे. और इस video के जो भी major topics है, उनके timestamp भी मैंने इस video के description में अटेज किया है. तो आप ये video अगर कोई specific topic के लिए देख रहे हैं, तो आप उस timestamp पे click करके directly उस topic पर जा सकते हैं. Just to clarify, इस video के लिए मैंने Microsoft Word का 2016 version है, वो यूज किया. तो चलिए सुरू करते हैं, तो design tape में जैसे हम यहां पर आएंगे, तो सबसे पहले आपको themes दिखेगी, फिर आपको यहां पर document, formatting, यह सब options दिखेंगे, तो सबसे पहले हम कोई text enter कर लेते हैं, तो मैं लिखता हूँ equals to rand, और आप यहां बेकर डलना है, और enter करना है, तो आ तो title add करने के लिए हमने home वाले tape वाले lecture में, यहां पर आप देख सकते हो, styles देखे थे, तो आप यहां पर title पर जाओ, और यहां पर title हम लिखेंगे, ms word, उसके नीचे आओ, फिर मान लो कि हमको एक heading दे रहते हैं, heading 1 पर click करो, और यहां पर आप heading दे दो, description, तो यह अपना heading हो गए, अब हम फिर से design वाले tape पर आजाते हैं, अब आप यहां पर, जो भी type को आपको theme चाहिए, आप वो theme यहां पर select कर सकते हो, alright, तो जैसे हमें यह theme चाहिए, यह, या integral, तो यहां पर बहुत type की theme से, तो आप ले सकते हो, आप reset to theme from template उस पर click करो तो यह reset हो गया, या पिर माल लो की हमें अभी के लिए, यह वाला theme अच्छा लग रहा है, तो हम यह theme पर click कर दिया, इसके अलावा themes वाले option में आपको, आप browse भी कर सकते हो, themes कुछ से browse करके, कोई अच्छा theme है, वो select कर सकते हो, current theme है, उसको save कर सकते हो, फिर आप next document बनाओगे, तब यह वाला theme से use कर सकते हो, alright, तो यह सबते themes के option, उसके बाद theme के हिसाब से, यहाँ पर document formatting है, वो यहाँ पर adjust हो जारी है, तो जगो, जैसे जैसे में अलग लग, यह themes, जो भी document formatting हो, उन पर जाऊंगा, तो अलग लग यह से आपको changes दिख रहे हैं, document के formats में, right, let's say में इस format आगया है, और अभी के लिए हम यही रख दें, तो यहाँ पर आपको दिखी रहा है, सबसे पहले जो title है, वो यह से दिखेगा, वही हो रहा है, heading one है, वो यह से दिख रही है, उसके बाद जो भी content है, वो यह से दिख रहा है, तो आप देख सकते हो, कि अभी थ set to the default style set, मतलब जो default style set है, उस पर click करो गया, तो पहले से ही जो default था, उस style पर आगया है, लेकिन हमें यह अच्छा लग रहा है, इसके अलावा आप यहाँ पे, save as a new style set, मतलब एक नए style set में इसको डाल सकते हो, तो यह कुछ-कुछ options है, तो आप अगर दूबारा कुछ documentation करो तो आप पहले जो यूज कियो options उनको utilize कर सकते हो, इसके अलावा आप राइट में colors के option दिखेंगे, तो यहाँ पे office, यह custom वाला option आपको नहीं दिखेगा, बर office में जो-जो भी colors है, वो आप लगा सकते हो, जिसे मैं यहाँ, यह वाला colorate गर रहा हूँ, तो यहाँ वसी हिस के option है, आप office, Calibri, Light, Calibri, या जो भी है, Calibri के option है, Arial, तो यहाँ बहुत सारे font के options दिखेंगे, आप fonts को कस्टमाइज कर सकते हो, तो जो font आपको अच्छा लग रहा है, उससाब से आप font है, उसको adjust कर सकते हो, basically यह font themes है, alright, उसके बाद आपको राइट में दिखेंगा, प compact ले सकते हो, tight, open, थोड़ा अच्छा है, relaxed फोड़ा और बेटर दिखेंगा, तो वो आपकी document को कौन साइक particular style state, paragraph spacing style state, अच्छा लग रहा है, वो आप state कर सकते हो, alright, उसके बाद आपको नीचे effects दिखेंगे, तो effects अलग लगे, जिसे office, office 20, subtle, तो यह बहुत सारे effects, जिसे effects के नीचे आपको set as default का option दिखेगा, मतलब आपने अभी जो भी document formatting लगाया है, अगर आपको उसे as a default बनाना है, मतलब आगे के कोई भी document आप prepare करोगे, तो उसमें by default यह वाला formatting देगा, उसे आप change कर सकते हैं, but starting में ऐसा formatting दिखेगा, but मैं suggest करूँगा कि आप इसे ना करें मतलब आपकी document की need के हिसाब से आप खुदी formatting को adjust कर सकते हैं, जरूरत नहीं पड़ेगी, उसके बाद आपको right में paste background के कुछ commands दिखेंगे, उसमें सबसे पहले आथा watermark, तो आपने काफी जगे देखा होगा, कि माल लो आपको कोई company का offer later मिला है, तो उसके नीचे या उस प watermark add कर सकते हो, तो इससे भी document है, वो अगर watermark की ज़रूर था उस document में, तो काफी important चीज है, तो इसमें आपको काफी सारे documents देख रहे हैं, जैसे do not copy वाला watermark देख रहा है, उसके बाद आपको नीचे कुछ और office.com से अलगी एक type of watermark मिल जाएंगे, आप watermark को customize भी कर सकते हो let's say मेर को यहाँ पर अपने channel का नाम डाला है, मैं custom watermark पर क्लिक करूँगा, फिर यहाँ पर देखो, अज़ पिक्चर भी डाल सकते हो, आप कोई भी watermark नहीं चीए, तो no watermark पर क्लिक करो, यहाँ पर मेर को text add करना हो, जैसे text यहाँ पर do not copy है, मैं यहाँ पर अपना knowledge generated channel है, कैलिबरी ही रहने देता हूँ, और size, आप size adjust कर सकते हो, इसे 44 कर दो, और color आपको कैसा चाहिए, color मालो आपको red type चाहिए, तो red कर सकते हो, layout कैसा चाहिए, diagonal चाहिए, horizontal, अभी diagonal मतलब तीर चा रहेगा, horizontal मतलब बर सिद्धा line रहेगा, और semi transparent, मतलब थोड़ा transparent रहेगा, semi transparent को हम चेक करोगे, apply करोगे, तो दो, close कर दो इसको, तो आपको यहां ऐसे knowledge gainer देखेगा, इसका फिर से change कर सकते हो, जिसे custom watermark पर आओ, और यहां पर semi transparent करो, तो थोड़ा सा transparent रहेगा, अभी थोड़ा बेटर है, अब इसका size change करके, इसको auto कर दो, तो यह पूरे page में हो तो यह watermark का option हुआ है, और आपको अगर watermark हटाना है, तो आप remove watermark पर click करो, तो यह हट गया है, alright, उसके बाद आपको watermark के right side में page color का option दिखेगा, तो आपको अगर page color करवाना है, तो जैसे में यहां आप पर माल लोग की, यह वाला color डाल देते हैं, note यह, let's say, यह वाला color थोड़ा ठीक दिख रहे है, तो इससे क्या है, कि आप अगर AJPDA प्रेजेंट करवा रहे हो, तो अच्छा दिखेगा, बट अगर आप इसको print करवा रहे हो, तो यह color नहीं आएगा, let's say, मैं print layout देखता हूं, control P या control F to दबाते हैं, आपको print layout देखेगा, तो इसमें color नहीं confidential वाला जो watermark है, अगर मैं control P दबाऊंगा, तो देखो, document में confidential यह नाम आएगा, alright, तो watermark है, जब आप प्रिंट कर रहा होगे, तो इसमें रहेगा, बट, page color है, वो नहीं रहेगा, आप इसमें no color कर सकते हो, कोई color नहीं चाहिए तो, आप इसमें और अगले type of colors या फिलिप box लगा देता हूँ, alright, और width इसको जैसे मैं बढ़ा देता हूँ, और ok कर देता हूँ, तो यहाप एक page border लग गया, आप यह जो border है, page border उसको customize भी कर सकते हो, तो इसके लिए देखो, आपको यह page border पर जाना है, मतलब जो पहला tape है, वो borders का है, उसके बाद page border है, इसमें आप art में जाके अलगलग type के art से वो भी select कर सकते हूँ, तो आपको जो भी art ठीक लगी उसको आप select कर लो यहाँ, alright, जैसे मैं यह art सेलेक्ट किया, और ok कर दिया, तो थोड़ा और अच्छा देख रहा है, किसी को invite करना, invitation card देना है, greet करना, तो इस type का page border, अच्छा page border सेट करके, इसको use कर सकते हो, अच्छे से, और भी इसमें कुछ-कुछ document है, कि यह सारे document पे apply करना है, यासे पहले page पे apply करना है, तो वो तो आपको understood है क्या होगा, इसके अलावा आपको अगर कोई particular paragraph के लिए border देना है, तो आपको उसको select करना है, page borders पे जाना है, यहाँ पे देखो, by पूरे paragraph पे border apply करना है, तो रहने दो, और मान लो अभी के लिए में एक box है, वही इसका border set परता हूं, और ok कर देता हूं, तो अपने paragraph है, उसके आगे एक box लग गया, मतलब उसका खुद का border लग गया, तो ऐसे आप और जो भी page borders के option है, उनको अपने end से explore कर सकते हैं, तो य paragraph spacing, watermark, page color borders, तो यह आपको अच्छे से समझाएं, अगर इन topics में से किसी पर भी आपको doubt हो, कुछ भी questions हो, तो प्लीज कमेंट जरूर करें, अगर यह video अच्छा रहा, आपके लिए helpful रहा, तो प्लीज इसे like करें, और अपने friends के साथ सेर करें, अगर इस channel पर फर्स ताइम आ रहे हैं, तो प्लीज इसे subscribe करें, thank you for watching, till the end, मिलते हैं अगरे video में,